प्यारों जब प्रभु येशु जा रहे थे और एक आराद ना लेका सरदार उसके पास आता है और वो प्रभु येशु से बिंती करता है उसकी लड़की मर गई थी और उसके लिए वो प्रभु के पास आये था और जब प्रभु येशु पहुंचने ही वाले थे उसकी लड़की मर गई है वो न्यूज उसके पास पहुंच चुके थे और तब कुछ लोग उससे कहते तेरी बेटी तो मर गई है अब गुरु को क्यों दुख देता है अब क्यों दुआ करता है अब क्यों पुआस करता है अब बाजी बिगड़ गई है, जीवन बिगड़ गया है, जो जॉब के लिए आस्ता रखी थी नहीं मिले, बिस्नेस में फेल हो चुका है, बच्चों के लिए खुआप देखे थे लेकिन कुछ ठीक ठाक नहीं हुआ, रिजल्ट तेरा जैसा चाहिए था वैसा नहीं है, मत डर केवल विश्वास रख, हाललुया, वही प्रभू आपसे कहना चाहते है, मत डर, जो भी तेरे आगे दिख रहा है, जो लोग तुस्से कह रहे है, उससे सुन कर, देखकर, मत डर केवल विश्वास कर है, हाथों को उठाए और कहें प्रभू, मैं विश्वास करता लोग भले कुछ भी कह रहे हो, सैतान भले कुछ भी कह रहा हो, परिस्थिती भले कुछ भी दिख रही हो, लेकिन तू आज आश्यर्य कर्म कर सकता है, तू आज मेरे चीवन मत गुद काम कर सकता है, मैं विश्वास करता हूँ ये शुप, हाललुया, जब बेटी के पास प्रभु पहुँचे सब रोते थे चिलाते थे प्रभु ने वहाँ पर जाकर कहा कि लड़की मरी नहीं परणतु सो रही है दूसरों की द्रस्टी से लड़की मर गई थी येसु की द्रस्टी से वो सो रही थी और जब ये कहा गया वहाँ लिखा है लोग उसकी हंसी करने लगे आप येशु की नजरों से देखो गे साथ लोग हस सकते हैं ओ ये पागल है अभी भी आसा नहीं छोड़ी अभी भी बोर रहा है सब ठीक हो जाएगा लोगों को जब येशु ने कहा ये सो रही है लोग हसने लगे येशु ने सब को बहार निकाल दिया आललुया आललुया और ये ही जो हस रहे थे वोही लोगों के लिए जब येशु ने वो मरी हुई लड़की को जिला दिया वहाँ लिखा है इस पर लोग बहुत चकीत हो गए हाललुया हाललुया जो हस रहे थे थोड़ी मिनिट पहले वो चकीत हो गए क्योंकि आश्यर कर्म करने वाला खुदा वहाँ पर था हाललुया हाललुया येशु की द्रस्ती में कुछ बिगड़ा नहीं था येशु की द्रस्ती में बाजी हासन निकल नहीं गए थी लोगों की द्रस्ती में निकल गए थी लोग हस रहे थे उसके कहने पर वो ही लोग आश्यर चकीत हो गए ये आश्यर काम करने वाला खुदा वहाँ पर था जो लोग साद आपके उपर अस्ते हो वो बहुत येशु येशु करती थी न देख वही आश्र चकीत हो जाएंगे क्योंकि आपका खुदा आश्र कर्म करने वाला खुदा है